अब अजीब तो लग रहा था और भारी भी लग रहा था, I felt heavy, strangely heavy, and I sat up, a movement that cleared my nasal passage almost instantly, और उसके बाद मैं बैठ गया, अभी तक लेटा हुआ था, अब मैं बैठ गया, एक इस movement में, इस बैठक में, I cleared my nasal passages, nasal मतलब नाक से जुड़ा हुआ passage, इन दोनों को क्या कहते हैं, nostril, मैंने आपको बताया था पहले, nostril, So I cleared my nasal passage, बैठने से मेरा रास्ता खुल गया नाक का, instantly, मतलब तुलंतली, आपने पढ़ा होगा, instantly, instantly मतलब ऐसी चाय जो तुरत थुरत बन जाती है, बनी बनाई चाय को पानी में डालिये, और वो तैयार, So instant, so instantly, मतलब तुलंत, मेरी नाक साफ हो गए, almost, लगभग, and relieved the feeling in my chest, curious, I thought, Relief करना मतलब हलका कर देना, और relief करना मतलब किसी को मुक्त कर देना, you have been relieved of the job, तुमको नौकरी से मुक्त कर दिया गया है, I felt relieved when I learned my result is good, मुझे राहत मिली, जब मुझे पता लगा कि मेरा परिनाम प्रसम श्रेणी में है, मेरा result प्रसम श्रेणी है, तो relief मतलब राहत महसूस करना, यहां पर आपका अर्थ है, राहत महसूस करना और वैसे तो मुक्त होना, तो I felt relieved, क्या feeling, in my feeling, in my chest, छाती में जो मेरे अजीब सी एक अनभूती हो रही थी, वो थोड़ी सी उससे मुझे राहत मिली, और वो अनभूती क्या रही होगी, आप इस पैसे से समझ तकते हैं, थोड़ी उनको घबरहाट होने लगी कि कहीं कोई heart की दिक्कत तो नहीं हो रही है, ऐसा कुछ उनको महसूस होने लगा, curious I thought, I thought, मैंने सुचा बड़ा अजीब है यह, curious मतलब अजीब, थोड़ा उच्छुकता हो जाना, थोड़ा अजीब हो जाना, तो यह जो घटना करम हुआ मेरी तबियत को लेके लेता था, तो सांस की तकलीफ, फिर उसके बाद फिर एक नाक बंद हुई, एक खुली, फिर बैठा तो ठीक लगा, यह बड़ा अजीब था लगा मुझा, I felt rather curious, I lay back down and tried again, अब मैं लेड गया और फिर सांस लेने की कोशिश की, नाक तो खुली थी मेरी नेजल पैसेज, पैसेज मतलब रास्ता, एपैसेज तो इंडिया, is the famous book on India, एपैसेज तो इंडिया, पैसेज तो my house is through that river, नदी से उस पार मेरे घर जाने का रास्ता है, तो पैसेज मने रास्ता, तो यहाँ पर है, I lay back down and tried again, मैं फिर लेड गया और फिर कोशिश किया, same result, वही परिनाम, I was on the point of disappearing into the land of Nod, Nod मतलब नीन, disappear मतलब गायब हो जाना, I will have a nod, I had a nod, नीन, छोटी नीन, और nap मतलब बहुत छोटी नीन, nap, N-A-P nap, I had a nap, खाना खाने के बाद लोग आफिस में पांच-दस मिनट के लिए कुरसी में शान्त होके लेड बैट जाते हैं, हांखें बंद कर लेते हैं, वह छोटी से जो नीन हो आती हो, वह nap कहलाती, N-A-P nap, and here I had a nod, और I disappeared into that world, मैं वहाँ पे अब चला गया, जब लेटा, परनाम तो वही था, when something told me not to, Nod यहाँ पर है, किसी ने हिलाया, Nod करना, तो यहाँ पर मुझे किसी ने मानो छुआ और ऐसा इशारा किया, सो ना मत, when something told me not to, not to what, not to sleep, मैं जानी वाला था, नीन में, कि किसी का Nod हुआ, और ऐसा लगा, कोई कह रहा है, सो ना मत, it must have been those emergency electrical impulses again, emergency electrical impulse क्या होता, impulse मतलब एक होता है, त्वरित प्रतिक्रिया, impulse में मैंने उसे थपड मार दिया, एक बहुत त्वरित प्रक्रिया, बिना सोच के, जब कुछ करते हैं, instantly, बिना सोच के, तो impulse कहलाता है, in an impulse, he picked up the money, एक शड में उसने जमीन में जो पैसा रखा था उठा लिया, तो impulse, तो यहां पर electric impulse, और वो भी कैसा, emergency electrical impulse, impulse मतलब आपात कालीन जो शरीर में जो विद्युत तरंगें रहती हैं, आप जानते होंगे, आपने पढ़ा होगा, बायालजी में, शरीर में विद्युत तरंगों का सतत रूप से संचार होता रहता है, तो ऐसा लगा कि electric impulse जो है, शरीर के अंदर की विद्युत तरंग मेरे कोई शारा कर रही है, सो ना मत, but this was not the same as on previous occasion, लेकिन ये वैसा impulse नहीं था, जैसे कि पहले होता था, not the same, same मतलब वैसा ही, जैसा पहले होता था, this time I wasn't gasping for breath, इस बार मैं सांस लेने के लिए, जो कहते हैं, ताकत लगाना, gasping मतलब, हाफना, मैं हाफ नहीं रहा था, to gasp मैं हाफना, gasping for breath, breath यहने सांस, to breathe यहने सांस लेना, दोनों के spelling में अंतर मैं आपको बता चुका हूँ, यहाँ पे, this time I was not gasping for breath, मुझे, मैं हाफ नहीं रहा था इस बार, I was simply not allowed to go to sleep, बस के वल, मुझे नीन नहीं आ रही थी, यहने पहले से सुधार यह हुआ था, कि अब जो मिरे को अंदर तकलीफ हो रही थी, वो नहीं थी, वो तकलीफ से मुझे ज़्यादा डर लग रहा था, और सांस लेने में, अब सामाने महसूस हो रहा था, लेकिन नीन नहीं आ रही थी, sitting up once more immediately made me feel better, यह सब लेटने में अब फिर से मैं बैठ गया, and sitting up once more, एक बार और, once more मनें एक बार और, immediately made me feel better, और उससे मुझे बहतर लगा, अब मैं बैठ गया जब तो मुझे बहतर लगा, यह सब कब हो रहा है, जब वो अकेले हैं विचारे, सब लोग चले गया, he was alone, और थोड़ी घबराहट भी थी, अ अच्छा नहीं था, और उस घबराहट में सब हो रहा था, लेकिन अब वो जब पुना बैठे, he felt better, I could breathe freely, and my chest felt fine, अब मैं पूरी सरलता से अब शांस ले रहा था, और chest जो थी मेरी जहती, वो बिलकुल fine थी, अच्छी थी, ठीक थी, किसी भी तरह की तकलीफ या दिक्कत की अनुभूती, अब मुझे नहीं हो रही थी, but as soon as I lay down, my sinuses filled and my chest was odd, अब मैं फिर लेटा, तो कि नीन तो आ नहीं रही थी, तो लेटना, बैटना, लेटना, बैटना कर रहे थे, plus घबराट थी, तो as I lay down, my sinus, sinus आप समझते हैं न, सांस की एक तकलीफ होती है, sinus, my sinuses filled and my chest was odd, अब यहां पे फूरी सांस फिर फूलने लगी, और चाती भी फूलने लगी, चाती में अब तकलीफ फिर होने लगी, लेटने पर, इसके पहले लेटने में ठीक लगा था, इसलिए मैं वापत ब बैटने में भी ठीक लगा, तो मैं अब लेटने चला गया, क्योंकि अब सोना था मुझे, पर इस बार जब मैं लेटने गया, तो मेरी, मुझे सांस लेने में बहुत तकलीफ होने लगी, sinus, I tried propping myself upright against the wall, to prop up मतलब किसी से टिका कर खड़े करना, किसी से टिका कर रखना, the chair is broken prop it up against the wall, कुर्सी टूटी है, उसको दिवाल के साथ चिपका दो, prop up this blackboard along the wall, इस blackboard को दिवाल के साथ चिपका दो, लगा दो, टिका दो, prop up, and so and so has been propped up by the manager, वो लड़का जो है, उसे फुटबाल टीम में ऊपर लाए गया है, मैनेजर के द्वारा, भले ही उतना अच्छा ना हो, उसे artificial तरीके से push कर कर के उसे टीम में स्थान दिया गया है, होगा किसी का रिष्टेदार या कोछ या किती के पहचान का, ऐसे में भी कहते हैं, prop up, he has been proped up, यह उनका चहेता है, उसे उपर उठाये गया है, पर यहां पर जो आपका meaning है, I was prop, I prop myself up against the wall, मैने अपने को दिवाल के साथ टेका लिया, upright मतलब सीधा, stand upright means स्रीधा, I stood upright, and then what happened, but now I couldn't manage to relax enough to drop off, I could not manage to relax enough to drop off, अब मैं ज्यादा relax महसूर नहीं कर पारा था, कुंड की spelling देखिए, c-o-u-l, c-o-u-l-d, n apostrophe t, n-o-t को short में लिख देते हैं, n apostrophe t, और इसको जोड देते हैं कुंड के साथ, तो चारण होता है, कुंट, I couldn't, I just couldn't do that, I couldn't manage to relax enough to drop off, मुझे इतना आराम नहीं मिला, कि मैं नीन में आ जाओं, कि मैं सो जाओं, drop off, सो जाना, relax मतलब आराम, और to relax मतलब आराम करना, तो मुझे इतना आराम नहीं मिला, कि मैं सो जाओं, I couldn't put my fingers on the reason I could not put my fingers on the reason reason मने कारण मैं कारण नहीं पता लगा पाया यह जो मेरे को बेचैनी हो रही थी सांस फूलने की तकलीब जो हो रही थी छाती में कभी कुछ हो रहा था उतार चलाओ जो मेरे तबियत में हो रहा था इसका मैं कारण पता नहीं लगा पाया किस कारण पे उंगली रखूँ उसको कहने का तरीका देखिए I could not put my finger on the reason but I was afraid to go to sleep to be afraid to मतलब डर लगना to be afraid to मतलब डर लगना to be afraid of मतलब का डर लगना I am afraid of you मुझे तुमसे डर लगता है to be afraid मतलब डर लगना so यहाँ पे I was afraid to go to sleep यहाँ पे उसको सोने से डर लग रहा था क्यों आगे बोलता है लिखा कि मुझे सोने से डर क्यों लग रहा था a little voice inside me was saying that if I did I might never wake up again a little voice एक हलकी हलकी आवाज मुझे कान में आ रही थी जो मुझे कह रही थी कि यदि तुम सो गए तो फिर उठ नहीं पाओगे कभी नहीं उठ पाओगे अर्थाद कहीं मैं मर ना जाओ यह शंका थी so see the way writer is saying a little voice inside me आपको कभी कभी एक अंतरात्मा की आवाज आती ही न ऐसा लगता है कि अपने को ऐसा करना चाहिए ऐसा नहीं करना चाहिए कुछ कारण नहीं मालूम होता लेकिन आप अपने अंतरात्मा की आवाज के आधार पे कुछ करते होते हैं यहां पे इनको लग रहा था कि अंदर कोई बोल रहा है मुझे के सोना मत नहीं तो पता लगा कभी उठ नहीं पाओ गए अर्था कहीं मृत्य नहीं हो जाए इफ आई डिड आई विल नेवर वेक अप अगेन तो आई स्टेड अवेक आल नाइट और पकार इस भै के कारण मैं रात भर जगा रहा स्ते निचैहरणन निचैऴं न स्टे अवेक मतलब आगे रहना Esse बी अवेक उपलब आगना और व्थे अवेक मतलब आगे रहना पुस्ते थैड इज जय रहना इक स्टे इज पाओ अट … ह्खडे रहना तो यहां पे कर आई करण अएप अवेक अवे. I stayed awake the whole night, घबराहट में, ये डर में कि मुझे कुछ होना जाए, सेटन तुक मी तो दार्चेन मेडिकल कॉलेज, अब सुबह हुई, जैसे भी भोर हुई, सेटन आया, वो मुझे मेडिकल कॉलेज लेगा, दार्चेन का एक मेडिकल कॉलेज तो था कम से कम, The following morning, following मतलब अगले दिन, I am coming to you the following day, तुम यहाँ ग्यारा को पहुच रह हो, मैं बारा को पहुच रहा हूं, तो बारा को पहुच रहा हूं मतलब, you are reaching here on 11th, and I am coming to you on the following day, मैं तुम्हारे पहुचने के अगले दिन आ रहा हूं, So following day, so he took me to the medical college, the medical college at Darachan was new, and looked like a monastery from the outside, with a heavy solid door, that led into a large courtyard, courtyard यहने बरामदा, बहुत बड़े बरामदे में मेरे को, solid door, दर्वादा था, बड़ा विशाल का है, बड़ा मजबूत, और monastery जैसा अस्पिताल का लुग था, monastery क्या होता है, Monastery होता है, बुद्धिस लोगों का एक तरह का आश्रम, जिसे बुद्धिस लोग विहार कहते थे, विहार, V-I-H-A-R, विहार, तो विहार को अंग्रेजी में monastery कहते हैं, वहाँ पे बुद्धिस भिक्षूर रहते भी हैं, और वो उनका पूजा का स्थल भी रहता है, तो जो उसका लुक था, hospital का, वो कुछ तरह, बुद्धिस मोनाश्टी का लुक था, कारण स्पष्ट है कि तिबबत में अधिकतर लोग बुद्धिस अन्याई हैं, बुद्ध धर्म के अन्याई हैं, तो बुद्ध धर्म की छाप उनके हर चीज में दिखती है, यहां तक की वास्टु कला में भी, की बिल्डिंग की कला में भी आधि-आधि में, तो लेकर कह रहा हैं कि भवन में, बाहर से देखने था बड़ा सॉलिड दर्वाजा था, जैसी घुसे तो एक बरामदा आता है, लेकिन बाहर से बिल्डिंग जो है, मुनाश्टी जैसी देख रही थी, डार्चिन की, विल्ड न आपड़ा इंटो एलार्ज कोर्टियार्ड, तो लीड इंटो, लीड मतलब ले जाना, एक तो आगे-ागे चलना और लीड इन्टो, लीड इंटो, रेकिन बागु न की मैं तो शीधा जा रहा था, लीड मतलब को अपला ऑफिस प्ड़ा गया, मतलब अब अगु और that porch led me to principal's office तो यहां पर led me into a courtyard we found the consulting room which was dark हम वो consultant के रूम में गए वहां एक consultant था परामर्श दाता था एक doctor ऐसा कमरा जो अंदकार था थंडा था and occupied by a Tibetan doctor और एक Tibetan doctor वहां था so consulting room अंधेरा था और साथ सी साथ थंडा भी था वहां एक doctor मिला वो doctor जो था he wore none of the paraphernalia that I had been expecting paraphernalia मतलब क्या होता संबंधिस सामान किसी भी चीज का संबंधिस सामान उसे paraphernalia कहते हैं यहां पर doctor से संबंधिस सामान क्या होगा white coat इस टेथोस्कोप दवाईया पैन उसके बाद BP blood pressure लेने की machine weight लेने की machine table कुरसी यह उसका उससे संबंधिस सामान है कार से संबंधिस सामान पराफरने लिया क्या होगा पंचर बनाने का सामान jack, air jack कार को पोशने का जो सामान रहता है वो और आधी आधी कार से जुड़ा हुए तो कार के पराफरने लिया को ले आना मतलब कार से जुड़ा हुए सामान को ले आओ सो यहां पर डॉक्टर से संबंधित पराफरने लिया यहां ना दारत था I could not find anything which made me feel that he is a doctor ना वहां white coat था ना कुछ हैसी चीज थी I had been expecting मैं जो मीद कर रहा था कि यह सब दिखेगा उस कमरे में कुछ नहीं दिखाई दिया no white coat he looked like any other Tibetan with a thick pullover and a woolly hat उल्टा यह किसी Tibetan की तरह ही दिख रहा था कोई सामान Tibetan की तरह कुछ अंतर नहीं लग रहा था वो जो पहना भी हुआ था वो था एक thick pullover एक मोटा सा pullover पहना था jacket और woolen hat पहना हुआ था जो वहां पर सामान रहता सब लोग पहनते हैं ठंड के कारण मतलब doctor जैसा वो बिलकुल नहीं लग रहा था अब क्या होता है when I explained my sleepless symptoms symptoms मतलब chin आप बुलते हैं नहीं कि मुझे चक्कर आने का symptom आ रहा है और लब चक्कर आने की अनुभूती होना giddiness की अनुभूती होना symptoms पहचान चिन कोरोना के symptom क्या क्या है कोरोना का symptom क्या क्या है अर्थाद कोरोना होने की संभावना किस आधार पे कह सकते हैं यदि सर्दी खांसी कही दिन तक है यदि fever कही दिन तक है यदि आपको giddiness लगा तारा रहा है तो संभावना है कि कोरोना हो तो इसे कहते हैं symptoms तो यहां पर मैंने डॉक्टर को sleepless night के symptom बताए मुझे नीद नहीं आ रही है असा मैंने बताया और नीद नहीं आ रही है उसके बारे में बातचीत की and my sudden aversion to lying down to be aversion to to have aversion to मतलब नफरत होनो, चिड़ होनो यहां पर उसने ना सोने से चिड़ की बात भी बताई किसने यह जो यात्री थे जो writer है, narrator है इन्होंने डॉक्टर को यह भी बताया कि मुझे नीद नी आई और साथ ही अब नीद आने से उनको चिड़ थी, उसको भी बताया चिड़ क्यों थी? क्योंकि उनको डर था कि कुछ हो न जाए कहीं वो मौत की नीद नस हो जाए तो एक तरीक से जो डर था उसको भी उन्होंने बताया अवर्शन टू I have aversion to very spicy food मसाले दार भोजन से मुझे सक्त नफरत है I have aversion to spicy food I have aversion to non-vegetarian food मुझे non-vegetarian भोजन से नफरत है अपनी अपनी आदत So I had aversion to lying down लेटने से मुझे थोड़ी सी जो नफरत हो गई थी, उससे मैंने बताया He shot me a few questions To shoot मतलब क्या होता है एक तो होता है Shoot, गोली चलाना Shoot an arrow Man चलाना And he shot a question एकदम बंदूक की गोली के जैसे सवाल पूछना He shot a question मतलब गोली चलाना नहीं गोली जैसे सवाल पूछना He shot me a few questions उसने गोली सवालों की बहुचारें दाग दी एक के बाद एक सवाल पूछने लगा Shoot, shot, shot Shoot के जो तीन पकार है Present tense, past tense, past participle तो उसमें present में shoot फिर shot, फिर shot So he shot me a few questions While feeling the veins in my wrist Wrist मतलब कलाई W-R-I-S-T Wrist मने कलाई, wrist watch घड़ी, हाथ में पहनने वाली घड़ी कलाई घड़ी को बोलते हैं, wrist watch तो wrist की वीन उसको वो छूने लगा Nubz बोलते हैं नो उसको Ween, V-E-I-N, Ween Nuss, वो Nuss जो नबज कहलाती है जिसे छू कर धड़कन पता लगती है तो मुझे एक और डॉक्टर का ध्यान मेरी नबज को छूने पे था दूसरी और वो लगातार सवाल पूछ रहा था और फिर उसके बाद क्या कहता है It's cold, ठंडा है Satan के माध्यम से उसने कहा क्योंकि उसको अंग्रेजी नहीं आती थी तो Satan को उसने कहा कि बता दो कि ठंडा है ये area बहुत ठंडा है एक cold और साथ में सर्दी भी हो गई है and the effect of altitude altitude मतलब उचाई कहां से उचाई, कौन सी उचाई समुद्र की सता से उचाई है आप समुद्र की सता से जितना उपर जाएंगे उतना ही ठंड़क बढ़ेगी और उतनी ही oxygen की मत्रा भी कम हो जाएगी जिससे आपको सांस लेने में तकलीफ होती है इसलिए पहले आपको अपने को उस महौल में ढालना होता है और तब जाके आप सफलता पूरक उपर जाएंगे मांट अवरेस में जो जाते हैं वो अपने साथ oxygen cylinder ले जाते हैं क्योंकि उतनी उचाई पर oxygen नहीं के बराबर है हवा है पर ऐसी हवा जिसमें oxygen ना हो तो अपने साथ वो oxygen cylinder ले जाते हैं और उसको मास्क को पहने रहते हैं तो यहां पर तो यहां पर तो यहां पर तो इस उचाई है यह जगह ठंडी है चिंता मत करो I'll give you something for it मैं तुमको कुछ दूँगा दवाई इसको ले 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 ना मतलब ज़्यादा चिंता की बात नहीं I asked him If he thought I should recover enough to be able to do the quora मैंने मुझे अप रहा नहीं गया डॉक्टर ने तो कहा इसना पर्याद तो ठीक हो जाओंगा कि मैं कोरा कर सको क्योंकि मैं तो जा रहा था कोरा के लिए परिक्रमा के लिए कहलाज परवत की परिक्रमा के लिए मेरा वाना हुआ था और यहां रास्ते में सब क्या क्या समस्याएं आ गई तबीयत भी खराब हो गई तो मेरे को चिंता होगी इस लिवन डॉक्टर से पूछी दिया अंते में कि क्या मैं परिक्रमा करने लायक हो जाओंगा विल आई भी रिकवर इनफ टु भी इनफ मने पर्याप्त रिकवर मतलब पुना स्थापित होना क्या मेरा स्वास्त पुना सामान ने हो जाएगा इतना कि मैं कोरा कर पाऊं ओ येस, he said, you will be fine, don't worry, अरे बिल्कुल हो जाओगे, ठीक, दोस्ट, बिल्कुल ठीक हो जाओगे, चिंता मत करो, उन्होंने कहा और इस प्रकार मुझे थोड़ी और राहत दी, दवाई भी मिल गई, राहत मिली, डॉक्टर ने, डॉक्टर से कंसल्ट भी किया, राहत मिली, और अब डॉक्टर कहा रहा है नहीं, बिल्कुल स्वास्त हो जाओगे, कोई चुन्ता की बात नहीं, नथिंग सीरियस, बहुत म मुझे राहत मिली, अब वहां से मैं निकला, I walked out of the medical college, clutching a brown envelope, clutch करना मतलब पकड़े रखना, इसलिए कार में होता है, clutch, two wheeler में होता है, clutch और gear, brake, clutch और gear, यही तो driving का खेल है, और four wheeler में steering, clutch क्या होता है, to clutch मतलब पकड़ना, then he clutched my hands very hard, उसने मेरा हाथ जोर से पकड़ लिया, तो यहां पर यह कह रहे हैं, narrator कि मैं hospital से निकला, और जो brown envelope था लिफाफा, उसको मैंने पकड़ लिया, मजबूती से, क्या था brown envelope, डॉक्टर ने कुछ दवाईयां दी थी, I walked out of the medical college, stuffed with 15 screws of paper, stuff मतलब भरा होना, your bag is stuffed with all dirty paper, waste paper, my tiffin is stuffed with a lot of food, मेरे tiffin में बहुत सारा खाना भरा हुआ है, we can share, the stuff होना मतलब भरे होना, so it was stuffed, stuffed with what, that envelope was stuffed with 15 papers, screws of paper, छोटे छोटे कागज के ट्रिकोडे को रैप करके उसमें डाल दिया गया था, आप देखते हैं न, डॉक्टर कई बार, पुराने समय में खास का रहा है, वाज तो टैबलेट अलग अलग आती हैं, कागज में लपेट कर देते थे, एक एक गुली को एक एक कागज में लपेट देते थे, I had a five day course of Tibetan medicine, और त्रकार अब मेरे लिए पांच दिन की Tibetan दवाईयों का दौर चला, course मतलब का रिक्रम, I had a course of five day medicine, पांच दिन की दवाईयां मुझे मिल गई थी, which I started right away, और मैंनों दवाई को तुरंत लेना शुरू कर दिया, right away, you go right away from here, तुम अब भी चले जाओ, you take a decision right away, तुम अब भी निरने लो, don't delay, तो यहां पर right away, मैंने तुरंत दवाईया लेनी शुरू कर दी, पंदरा टैबलेट थी, उसमें पंदरा पेपर थे, पांच दिन का था, मतलब एक दिन में तीन बार लेना था, I opened an after breakfast package, मैंने नाश्टे के बाद का package खुला, and found it contained a brown powder, और पाया, find, found, found, find, found, find, find मने पता लगाना, find मने मालूम होना, दिखाई देना, So, I found, past tense, find, found, तो मैंने पाया, कि उसमें brown powder था, To contain मतलब होना, समाहित होना, तो उसमें क्या था? Brown powder, that contains, I had to take that with hot water, और वो brown powder को मुझे गरम पानी के साथ लेना था, It tasted just like cinnamon, what is cinnamon? Cinnamon is ilaichi, clove मने long, c-l-o-v-e, clove मने long, cinnamon याने ilaichi, और एक और आइटम होता है, shop, तीन आइटम हम लोग normally किसी guest को जाते हुए देते हैं, अब shop को अंग्रेजी में क्या बोलते हैं, यह आप पता लगा है, this is a small task for you, look up to the dictionary, search for yourself, what is the meaning of the word, English word, what is the English word for soft, clove is long and cinnamon is ilaichi, right, so it tasted like cinnamon, the powder था, वो ilaichi जैसा स्वाद दे रहा था, the contents of the lunch time and bedtime packages were less obviously identifiable, identify करना ने पता लगा, अब जो दोफर का, यह तो सुबह की बात हुई, दोपहर और रात में जो दवाई थी, वो समझ में नहीं आ रहा था, वो क्या था, सुबह वाला तो ilaichi का स्वाद आया, but second one and the third one, that is the lunch time, post lunch, post lunch मतलब लंच के बाद, post lunch मतलब लंच के बाद, तो यहां पर लंच के बाद जो दवाई लेनी थी और रात की, वो समझ में नहीं आ है, वो क्या है, खैर कोई बात नहीं, he is just telling obviously, not identifiable, both contained small spherical brown pellets, दो पहा और रात, उसमें दोनों में small spherical गोला कार, spherical मतलब गोला कार, छोटे छोटे गोला कार, पैलेट थे मतलब गोलियां थी, दवाई की गोलियां, छोटे छोटे गोला कार, morning वाला तो powder था, cinnamon का स्वाथ था, पर दो फर और रात वाला पहचान में नहीं आ रहा था, और वो tablet जैसा था, they looked suspiciously like sheep dung, very funny, वो तो मुझे suspicious में लग शंका होना, मुझे तो ऐसी शंका होने लगी, कि वो भेड का गोबर है क्या, dung मतलब गोबर, गाय के गोबर को क्या बोलता है, cow dung, भेड के गोबर को sheep dung, तो वो गोबर, भेड के जो गोबर होता है, छोटे छोटे जो बीट जैसा रहता है, बिल्कुल वैसे ही वो गोलियां थी, तो मुझे शंका होने लगी है, क्या दे दिया इन्होंने, इस spherical shape में, छोटे छोटे, color भी वैसा ही, but of course, I took them that night, लेकिन हाँ, मुझे लेना तो, पड़ा उचे रात में, after my first full day scores, दिन भर के बाद, रात में मैंनो इसी लिया, after my first full day score, that night, दिन भर तीन बार मैंने जब दवाई ले ली, उस दिन, पहले दिन, सुबह, breakfast में, फिर दोफर, फिर रात में, I slept very soundly, बहुत गहरी नीन दाई मुझे, like a log, not a dead man, बहुत गहरी नीन दाई, like a log, log मतलब लकडी का टुकड़ा, लकडी, लकडी जैसी नीन दाई, लेकिन, not a dead man, पर इसका मतलब यह नहीं मरा हुआ था, मृत जैसा नहीं सोया मैं, दिमाग चल रहा था, लकडी जैसा, like a log I slept, यह मुहावरेदार अंग्रेजी में हमें शवयूष बोलते हैं, कि I slept like a log, मतलब मैं लकडी जैसा सोया, बहुत गहरी नीन में सोया, तो बहुत गहरी नीन में सोने के लिए, क्या यूज करेंगे log, I slept like a log, तो यहाँ पर आउथर इस सेंग, दाट आफ्टर अंग्रेजी मेडिसीन, I slept very soundly, बहुत गहरी नीन आई, sound sleep, बोलते हैं ना, sound मतलब आवाज, पर sound sleep मतलब गहरी नीन, sound sleep मतलब गहरी नीन, अब सेटन, जो अभी तक मेरे साथ था, medical college ले गया, डॉक्टर से consult करवाया, दवायां दिलवाया, पूरा दिन मुझे देखा, so once he saw that I was going to live, सेटन left me, एक बार जब उसने महसूस किया, दिन भर देख लिया, और उसको लगा कि मैं जिन्दा हूँ, सब को ठीक रहेगा, मैं जिन्दा रहूंगा, I was going to live, live मतलब रहना, और live मने जिन्दा रहना, I live in this room, मैं इस कमरे में रहता हूँ, और दूसरा, live मतलब जिन्दा रहना, कुछी से बना life, so I was going to live, सेटन left me, to return to Lhasa, Lhasa चला गया वो, सेटन जब यह सुनिश्चित हो गया, कि मैं ठीक ठाक हूँ यहाँ पे, और सब कुछ ठीक है, खेरियत है, तबियत ठीक है, तो फिर से वो आपस Lhasa चला गया, Lhasa is the capital of Tibet, as a buddhist, he told me, he knew that, it didn't really matter if I passed away, एक buddhist जैसा, buddhist भिक्ष जैसा, उसने मुझे कहा, कि मुझे मालम था कि, यह कोई, it really didn't matter, यह कोई मायने नहीं रखता, कि to pass away, मतलब मर जाना, कि तुम मर जाओ या जी जाओ, कोई मायने नहीं रखता, क्योंकि वो buddhist था, और buddhist philosophy में, these are all immaterial, यह सब अप्रासंगिक है, जीवन मरन, तो एक buddhist की तरह, सेटन नहीं कहा, यह कोई मायने नहीं रखता, कि क्या होगा, to pass away, प्रेसिडेंट अफ इंडिया has passed away, भूद पूर्व राष्ट्रपती, स्वर्गस्थ हो गए हैं, उनकी मृत्य हो गई है, तो passed away, but he thought it would be bad for business, लेकिन उसने, वो चा, उसको यह बिलकुल लगा, कि यदि कुछ हो जाएगा इसको, तो मेरा अपना धंदा चौपट हो जाएगा, क्योंकि वही ख़बर जाएगी, कि इसके साथ था और वो मर गया, और उसके बाद कोई सांस की तकलीख पर कारण मर गया, तो दूसरे जो यात्री हैं, वो भी वहानी आएगे अब, दार्चेन कि अरे यहाँ पर तो ऑक्सीजन कम रहती है, और लोग मर जाते हैं, तकलीख होती ही, तो टूरिस्ट लोग निया आएगे, टूरिस्ट निया आएगे तो मेरा धंदा मारा जाएगा, मेरा धंदा क्या था, गाइड का, तो गाइड की कमाई तो टूरिस्ट लोगों पर है, यात्रियों पर है, और यात्रियों के यदि ऐसी खबर लग जाएगी, कि किसी के मौत हो गई है, सांस की तकलीख के कारण, ऑक्सीजन की कमी के कारण, तो लोग आना कम कर देंगे, तो वहाँ की चिंता इसको ज़्यादा थी, कोई मर जाएगा, उसकी चिंता इसलिए नहीं थी, कि मरने से कुछ बहुत दुख होगा, इसलिए थी कि बिजनेस मारा जाएगा, वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड, बहुत सीधा, उसके दिमाग में जो बात थी, तो डार्चन शहर जो है, वो उतना भैयानक नहीं दिख रहा था, जितना पहले दिन दिख रहा था, हरिबल मने भैयानक, रात की अच्छी नींद के बाद, डार्चन अब उतना भैयानक नहीं दिख रहा था, जितना पहले दिख रहा था, अभी भी धूल थी धूलाए मान था शहर पार्शली डेरलिक्ट डेरलिक्ट मतलब डेरलिक्ट का एक अर्थ होता है दिमाग से बैलेंस खो देने वाला व्यक्ति डेरलिक्ट मतलब पागल और डेरलिक्ट मतलब होता है जिसको हम कह सकते हैं कि वो अच्छूता मानो कोई बहुत दिन से वहाँ ना गया हो तो यहाँ पर वो मिनिंग है तो इट वो डस्टी पूरा धुलायमान था शहर ऐसा लग रहा था कि कोई बहुत जहां हलचल नहीं है डेरलिक्ट है and punctuated by heaps of rubble and refuge punctuate का अर्थ मैंने बताया था पहले कुछ कुछ जगा this room is punctuated with lot of dust lot of waste papers इस कमरे में जगा जगा punctuated मतलब जगा जगा होना तो यह जगा जगा punctuation मतलब punctuation और था वे चिन जो लगाय जाते हैं question mark will stop comma semicolon colon they are called punctuation और यहां पर है punctuated by जगा जगा फैला हुआ था क्या फैला हुआ था वेस्ट garbage heaps of rubble kachra rubble यहने kachra heap मने जुंड heap मने जुंड कचरे का जुंड जगा जगा था और punctuated by rubble of heap heap of rubble and refuse refuse मतलब waste but the sun shone brilliantly in a clear blue sky लेकिन सूरज शांदार रूप से चमक रा था निले अकाश में और अकाश तो बहुत साफ था तिब्यत इतनी उचाई पर है तो बीच में सूरज और तिब्यत की धर्ती के बीच में जो चीजें अस पश्टिता लाती हैं वो कम थी लुक आउट लुक प्लेन के उस तरफ जब मैं बाहर देख रहा था दक्षिन की ओर तो क्या मुझे मिला एक हिमालय की जलक दिख रही थी विजन अप दे हिमालय विजन मतलब जलक दिख वो मुझे दिखाई दे रहा था रमनी दिख दिख रहा था commanded by huge snow-capped mountains commanded by a huge snow-capped mountain और वो हिमालय के ऊपर हिमालय के शिखर पे snow-capped था cap मतलब टोपी snow की टोपी थी अर्थाद बर्व से अच्छाजित था वे जो पहाड की श्रिंखला दिख रही थी वो शिंकला की जो उचाई जो शिखर थे उन उतंग शिखरों पर बर्फी बर्व दिखाई दे रही थी कितना बड़िया दिर्शियों का वर्णन है एक और बर्फ उस पार बड़ी बड़ी पहाड़ियां उनकी उचाईयों पर ये नीला काश सूरत की रोशनी चमक रही है शहर धुलाए मान दिख रहा है लेकिन फिर भी ऐसा लग रहा है बहुत यहां आना जाना लोगों का नहीं है और चारों तरफ कच्रा है पूरा वर्णन है इसमें गुरला मान धाता विछ जस्ट ऍावुप आफ विप अंप्लाउड सस्पेंड़ ओर अवर इट समेट और वो माउंटेन कौन था जो माउंटेन उनको दिखाई दे रहा था हिमालय का वो माउंटेन था गुरला मान धाता ये नाम था जैसे एवरिस्ट है नंदा देवी है ऐसे ही एक और उन शिखरों में से एक शिखर था मानधा था वो दिखाई दे रहा था जाट एक शुटा जुटा जुट सुस्पिंदेड ओहरे शुट एस प्र दॉज्ट मतलब टॉपी उन चारी विलकुल पहाड की जो चोटी है उस चोटी पर मानों बादल का एक टुकड़ा सस्पिंड है उस पर टिका हुआ शिखर की चोटी पहाड के शिखर के ऊपर बादल है वो टिके हुए है ऐसा दिर्श दिख रहा था Suspend होना का दो अर्थ होता है To Suspend मतलब किसी को नौकरी से कुछ समय के लिए हटा देना और एक Suspend होना मतलब किसी के ऊपर रखना The dust is suspended all over धूल जो है वो सब तरफ फैली होई है So Suspend यहाँ पर विस्प अफ क्लाउड बादलों का छोटा जुण यह पूरा वर्डन तो हो गया कब का राज भर बढ़िया नीन जबाई तो अगले दिन सुबह के रमणी दृश का जिकरे हाँ पर आपने सुन लिया